नारायन नारायन आजम पढ़ रहे हैं रभू की निवासस्थली भक्तों का हुदया जागत सोबत सरन तुम्हारी बाई डॉक्टर श्री राम किंकरजी महराज श्री राम इशरना ममा चतुर्थ प्रवचन महराशी वालमे की भगवान श्री रागवेंद्र से कहते हैं कि जो परस्तरी को मा की तरह देखते हैं दूसरे के धन को विश्की अपिक्षा भी अधिक भयावना मानकर उसका त्याग कर देते हैं दूसरों की संपत्ती देखकर प्रसन न होते हैं दूसरों की विपत्ती देख कर दुखी हो जाते हैं तथा आप जिनको प्राणों से भी प्रिये हैं आप उनके हुर्दय में निवास कीजिए यदि विचार करके देखें तो यहाँ पर बड़ा विलक्षन सूत्र दिया गया प्रश्ण यह है कि अपने और पराई का भेद होना चाहिए या नहीं यद्यपी वैसे तो शास्त्रों में यही कहा गया कि अयम निजपरोवेती गणना लगुचेत साम उदार चरिता नामतु वसुधाईव कुटुम्ब कम यह मेरा है वह पराया है ऐसी भावना तो क्षुद्रहदय वाले व्यक्ती के अंदर उत्पन्न होती है पर उदार व्यक्ती के लिए तो यह विश्व एक कुटुम्ब की तरह है पर यहां एक अद्बुत संकेत करते हुए कहा गया कि स्व और पर का भेत भी करना चाहिए एक समस्या जो हमेशा व्यक्ती के सामने आती है कि कौन सा सिद्धांत ठीक है और कौन सा गलत वह यहां पर भी उपस्थित हो सकता है इस विवाद का कभी कोई अंत हो ही नहीं सकता क्योंकि तर्क वितर्क के द्वारा प्राप्त होने वाली विजयतो तर्क करने वाले की बुद्धी मत्ता का परिचायक है न की वास्तविक्ता का यह आवश्यक नहीं है कि यदि कोई व्यक्ति तर्क वितर्क में हार गया तो उसका सिद्धान्त सही नहीं है और यदि तर्क से जीत गया तो उसका सिद्धान्त सही है इसे एक सरल दृष्टान्त के द्वारा समझा जा सकता है एक व्यक्ति रोगी है और रोग निवारण हे तु दवा लेने के पहले अगर वह यह निर्णई करने बैठ जाए कि आयुरवेदिक अलोपैथी, होमियोपैथी या प्राकर्तिक चिकित्सा आधी चिकित्सा शास्त्र की जो भिन भिन पदतियां हैं उनमें से कौनसी ठीक है उनके सारे विशशक्नों को बुला कर कह दे कि पहले आप लोग तर्क बितर्क करके आपस में यह निर्णई कर लीजिए कि कौनसी पैथी ठीक है तब मैं दवा करूँगा बस्तुधा ऐसा करने वाला व्यक्ति तो अपनी मृत्यों को ही बुला रहा है क्योंकि प्रतेक चिकित्सा पदती में कोई ना कोई विशेश्टा होती है दवा या पदती कौनसी सुरेश्ट है इसकी कसोटी एक ही है कि दवा खाने के पश्चात लगे कि रोग के लक्षन कम हो गए और व्यक्ति को स्वस्थता की अनुभूती होने लगे तो इसका अर्थ है कि उस व्यक्ति के लिए वहदवा ठीक है पर अगर कोई व्यक्ति यह आग्रह कर बैठे कि अमुक पदती ही सुरेश्ट है जैसा कि कई व्यक्तियों के जीवन में देखा जाता है तो यह आग्रह ठीक नहीं है हमारे एक परिचित महानुभाव थे उनकी होम्योपैथी के प्रती बड़ी आस्था थी वैसी आस्था होना कोई बुरी बात नहीं है पर उसकी एक ऐसी सीमा आ गई कि जब उनकी आस्था एक दुराग्रह में बदल गई वे कभी कभी स्वयं के लिए तथा दूसरों के लिए भी समस्या बन जाते थे जहां कहीं भी पहुँच जाते उनका तरक प्रारंभ हो जाता कहीं भी देख लिया कि कोई अन्य ओशद दी जा रही है तो यहीं से प्रारंभ करते थे कि आप दवा नहीं बलकी जहर ले रहे हैं इस जहर को छोड़िये इस व्रत्ती का एक दुखद पक्ष यह हुआ कि स्वयम उनके परिवार में ही इस दुरागरह के परिणाम स्वरूप एक महिला की मृत्य हो गई पर वे अपने आगरह पर ही दुरागरह रहे इसलिए हमारे शास्त्रों में एक बात यह भी कही गई है कि विवेक का फल आगरह नहीं है बुद्धे फलमन आगरह विवेकी व्यक्ति के जीवन में आगरह इतना प्रवल नहीं होता कि वह आगरह जड़ता का परिचायक बन जाए दुर्ड़ता का अर्थ यह नहीं है कि व्यक्ति एक जड़ता की स्थिती में पहुँच जाए इस संदर्ध में एक बड़ा गंभीर सा समझने योग्य सूत्र है हमारे पुराणों में वर्णन आता है कि देवता जब बार बार दैत्यों से हारने लगे तो वे व्याकुल होकर भगवान विश्नु के पास गए भगवान विश्नु ने कहा कि समुद्र में अमरच्छपा हुआ है और मन्थन के द्वारा आप सब दैत्यों को हरा सकेंगे जब समुद्र मन्थन का अपरत्न किया जाने लगा तो एक समस्या सामने आई कि मन्थन के लिए मतानी तथा उस मतानी को चलाने के लिए रसी की आवश्यक्ता होती है किसी भी व्यक्ति को दही सेद नवनीत प्राप्त करने में भी इसी प्रक्रिया का ही आश्रय लेना पड़ता है व्यक्ति यदी सोचे के दही सुंदर रूप में जमा हुआ दिखाई भी देता रहे तथा नवनीत भी निकल आए तो यह संभव नहीं है मथानी को दही में रखकर चलाने की आवशक्ता तो होगी ही समुदर मंथन के संदरभ में भी देवताओं ने जब प्रशन किया कि महराज मथानी किसे बनाए तो भगवान ने कहा कि मंदर आचल परवत को मथानी बनाओ परवत के लिए संस्कृत में अचल शब्द का प्रयोग किया जाता है पर भगवान ने जब यह कहा कि मंदर आचल को मथानी बनाओ तो इसके पीछे उनका तात पर यह क्या है क्योंकि प्रश्ण यह है कि मथानी बनाने में आचल को चल बनाना पड़ेगा या नहीं और इस प्रकार भगवान ने संकेत किया कि आचल को चल बनाओ ग्यान दीपक प्रसंग में इसका सूत्र देते हुए कहा गया कि मंदराचल परवत है विचार मुदिता मथय विचार मथानी किन्तु विचार चल होना चाहिए या अचल अगर इस प्रश्ण पर विचार करें तो हमें यह स्पष्ट प्रतीत होगा कि इन में बड़ा सूक्ष्म अंतर है क्योंकि अगर कोई विचारों में स्थिर न रहे तो वह अस्थिर चित्त वाला माना जाएगा किन्तु भई पत्थर भी तो स्थिर है इसलिए क्या जड़ता ही स्थिरता का प्रयायवाची है वस्तु तह स्थिरता और जड़ता में अंतर है अतह स्थिरता के साथ साथ गती शीलता भी चाहिए मंदराचल इतना भारी था कि समुद्र में डालने पर वह नीचे की ओर धसने लगा और जब यह लगा कि मतानी तो पाताल में चली जाएगी तो भगवान कच्वे का रूप बनाकर समुद्र तल में बैट गए तथा उनकी पीठ को आधार बनाकर मंदराचल परवत को उसके उपर रखा गया उसके पश्चात वासुकी नाग की रसी बनाई गई ये तीनों ही संकेत बड़े महत्व पूर्ण है सीधा सा अभी प्राई है कि विचार स्थिर हों पर जड़ नहीं साथ साथ उनका आधार इश्वर हो क्योंकि विचार के मूल में अगर इश्वर न हो तो विचार भगवान को अधोगामी बना देगा मुझे स्मर्ण आता है कि जबलपुर में प्रवचन चल रहा था वहाँ पर एक बहुत बड़े विद्वान उपस्थित थे उन्होंने कहा कि मैं कुछ देर बोलना चाहता हूं मैंने पूछा कि आप किस विशय पर बोलेंगे तो उन्होंने कहा कि मेरा विशय होगा कि जो तुम कहोगे उसका मैं खंडन करूँगा तुम अगर कहोगे कि इश्वर है तो मैं सिद्ध कर दूँगा कि इश्वर नहीं है और अगर तुम कहोगे कि इश्वर नहीं है तो मैं सिद्ध कर दूँगा कि इश्वर है वस्तुतह विचार का आधार इसलिए आवश्यक है क्योंकि आपका विचार कहीं नास्तिक तो नहीं बन रहा है आपको कहीं बुरायों का समर्थन करने वाला तो नहीं बना रहा है हमें विचार को गतिशील बनाना है पर अधोगामी नहीं इसलिए भगवान ही उसके आधार है विचार ही परवत है और वासुकी नागमानो संशय का प्रतीक है रामचरित मानस में कहा गया है कि संशय सर्प ग्रसे हूं महीताता इसका सिधासा अभिपराय है कि आपका विचार गतिशील तब होगा जब आपको किसी प्रकार का संशय होगा मेरे पास आकर कई व्यक्ति प्रशन करते हैं कि संशय होना अच्छा है या बुरा इसका सीधा सा उत्तर है कि संशय होना तो आवश्यक ही है क्योंकि आपके मन में अगर कोई प्रश्न ही नहीं है कोई जिग्यासा ही नहीं है तो आप किसी विशय पर विचार कैसे करेंगे आप विचार तो तभी करेंगे जब आपके मन में प्रश्न हो जिक न्यासा हो कि कस्मई देवाय हविशा विधेम इस ब्रम्भान्द की रचना कैसे हुई? इसके मूल में क्या है? अगर अर्जुन के मन में संचय न होता तो गीता का तत्वज ज्ञान भी प्रकटना होता विभीशन के मन में संचय न होता तो रामचरित मानस में जिस धर मरत का उपदेश दिया गया है वह सामने ना आता इसका आर्थ है कि जब हम संशय विचार और भगवान का आश्रय लेकर केवल पुरुशार्थ करते हैं तो हमें ग्यान का अमरित प्राप्त होता है ग्यान की उस अमरित को पाने के बाद ही व्यक्ती दुर्गुण तथा दुर विचारों पर विजय प्राप्त कर सकता है भगवान ने देवतां से पहले ही कह दिया था कि जिधर वासु की नाग कासिर हो उधर जाकर खड़े हो जाना इसलिए जब वासुन की नाग को लाया गया तो देवतां मुख की ओर जाकर खड़े हो गए गह देख कर दैतियों को बड़ा करोध आया उन्होंने कहा अच्छा तुम लोग अपनी को उची जाती वाला समझते हो इसलिए सिर की ओर खड़े हो रहे हो और हमें नीचा समझ कर पूँच की ओर खड़ा कर रहे हो हम उचे हैं इसलिए चलो तुम आगे पूँच की ओर रहो और हम लोग सिर की ओर खड़े होंगे वस्तुतह भगवान तो यही चाहते थे वे जानते थे कि जो मुख की ओर खड़ा होगा उसे तो विश्का ही ताप सहन करना पड़ेगा क्योंकि जब वासु की नाग को मन्थन के लिए चलाया जाएगा तो इससे उसे पीड़ा होगी और तब उसके मुख से विश्की ज्वाला निकलेगी जब वह विश्व उगलेगा तो जो मुख की ओर खड़ा होगा वह जलेगा अधमरा हो जाएगा और जो पूँच की ओर खड़ा होगा वह सुरक्षित रहेगा इस कथा का तात पर यह है कि संशय को तो आने दीजिए पर सिर की ओर नहीं अभी तो पूँच की ओर खड़े होगी इसका अर्थ है कि अभिमानी बनकर नहीं अभी तो जिक्न्यासू बनकर विचार कीजिए कई लोग जब प्रश्ण पूचने आते हैं तो उत्तर भी पहले से ही निश्चय करके आते हैं वस्तुतह वे जिक्न्यासा लेकर नहीं आते वे तो केवल परिक्षा लेने के लिए आते हैं उनके मन में जो उत्तर है अगर आप ठीक वही कह दें तो वे कहेंगे कि हाँ ठीक है पर अगर आपने भिन्न बात कह दी तो कहेंगे कि यह ठीक नहीं है इस प्रकार जो अभिमानी है तथा जिनके संशय का अर्थ जिक्नियासा मूलक नहीं है वही मानो दैत्य व्रत्ती से ग्रस्त है अर जिन जब प्रश्ण करते हैं तो अभिमान से नहीं करते अपितू वे तो यही कहते हैं कि मैं ठीक ठीक नहीं जानता अतह शिश्यस्ते हम शाधिमाम त्वाम प्रपन्नम आप कृपा करके अपना शिश्य मान कर मेरा संशय अदूर कीजिए इसका अर्थ है कि शधा विहीन अभिमानी व्यक्ति जब अभिमान के आधिन होकर प्रश्न करता है तो उसका परिणाम विनाश होता है पर जो व्यक्ति जिक्नियासा लेकर संशय करता है उसके परिणाम में कल्यान तथा आनन्द की अनुभूति होती है महरशी भर्दवाज ने भी संशय व्यक्त करते हुए इसी जिक्न्यासा अवरत्ती का परिचय दिया है वे कहते हैं कि नाथ एक संसव बढ़ मोरे करगत बेद तत्व सबुतोरे इसका अर्थ है कि व्यक्ति जब संशय विचार और इसके साथ साथ भगवद आश्राय को लेकर मंथन करेगा तभी उसे दिवे ज्यान का अमरत मलेगा वस्तुतह जो समस्याएं समुद्र मंथन में हैं वे सभी समस्याएं हमारे आपके जीवन में भी हैं सिद्दान्त चाहे कितना भी अच्छा क्यों ना हो पर यदि आप उसका दुरुपयोग करते हैं तो वह आपके लिए अकल्यान कारी है सिद्दान्त तथा दवा का उपयोग करने पर अगर आपको यह लगने लगे कि अब दुरुबलता पहले से कम हो गई पोक लगने लगी तथा रोग घटने लगा तो यह समझना चाहिए कि दवा ठीक है इसलिए मानस रोग प्रसंग में मन के रोगों का वर्णन करने की पश्चात कहा गया कि यद्यपी दवाईं तो अनेक हैं पर सर्वसुरेश्ट औशद भगवान की भक्ती है तुलसी दास्ची कहते हैं कि सद्गुरु ही वैद्य है सद्गुरु वैद्य वचन विजवासा संजम यहन विशय कई आसा रगुपती भगती सजीवन मूरी अनूपान श्रद्धा मति पूरी इही विदी भले ही सुरोग नसाही नाही तजटन कोटी नहीं जाही सद्गुरु को वैद्य बनाकर श्रद्धा के अनूपान के साथ जो विक्ती भक्ती की दवा का सेवन करेगा उसका रोग नश्ट हो जाए यह संभव है संत सद्गुरु के पास अगर श्रद्धा लेकर नहीं गए तो उनकी बात का स्वभाविक परिणाम हमारे जीवन में नहीं होगा आपने बहुता देखा होगा कि वैद्य जब दवा देते हैं तो उसके साथ कोई ना कोई अनूपान अवश्य बता देते हैं अनूपान का अर्थ है कि दवा को किस वस्तू के साथ लेना है दूद के साथ लेना है या शहद के साथ अथवा अन्य किसी वस्तू के साथ इस प्रसंग में जब यह पूछा गया कि अनूपान क्या है तो गोस्वामी जी ने बताया कि भक्ती ही दवा है तथा श्रद्धा का अनूपान है इसी लिए साधन की जो दवा दी गई है उसे जब आप श्रद्धा पूर्वक ग्रहन करेंगे तो आपके जीवन में साधना फलवती होगी वैद्य तथा डॉक्टर यह भी बताते हैं कि यह वस्तू खाईए तथा यह न खाईए इसी प्रकार यहां पर भी इस दवा के सेवन करने में क्या क्या पथ्य तथा कुपथ्य हैं यह बताते हुए कहा गया कि संजम यह न विशय कई आसा विशय का परित्याग करना ही इसका पथ्य है सच मुच कितनी बढ़िया बात कही गई क्योंकि आप चाहे बढ़िया से बढ़िया दवा ले पर यदि दवा की मात्रा थोड़ी और पत्य उससे ज़्यादा ले तो दवा का क्या प्रभाव होगा इसी लिए कहा गया कि विश्यों की आशा छोड़ देना ही पत्य है बंबई में मैं असवस्त हुआ उस समय डॉक्टर ने जो वाक्य कहा उसे रामायन के संदर्भ में सोच कर मुझे बड़ा आनन्द आया जब डॉक्टर से पूछा गया कि क्या खाएं और क्या न खाएं तो डॉक्टर चाहते जो बता सकते थे कि अमुक अमुक वस्तुएं लें पर उन्होंने एक ही वाक्य कहा कि जो अच्छा ना लगे वही खाईए इस तरह उन्होंने एक वाक्य में बहुत बड़ी बात कह दी क्योंकि बहुत स्वादिष्ट लगने वाली वस्तुओं के कारण ही तो बहुदा रोग उत्पन होता है रामायन में भी कहा गया है कि संजम यहन विशय कई आसा व्यक्ति को सुभाविक रूप से विशय अच्छे लगते हैं जब जीवन में विशय की मातरा अधिक होगी तधा दवा की मातरा कम होगी तो निश्चित रूप से लाब नहीं होगा इसलिए विशय स्वाद का परित्याग तो व्यक्ति को करना ही होगा यही पत्य है फिर पूछा गया कि दवा लाब कर रही है यह कैसे ग्न्यात हो तो बहुता देखा जाता है कि रोगी की भूक बंद हो जाती है बहदुर्बल भी हो जाता है स्नान करने कामन नहीं करता और उसे लगता है कि स्नान करने से रोग और बढ़ जाएगा इसलिए उन्होंने कहा कि अब सद बुद्धी की भूक बढ़ने लगे सुमती छुपा बाढ़ी नित नई क्योंकि अगर बुद्धी में कोई प्रश्न ही न हो तो फिर वह बुद्धी की मंदागनी है शरीर में जिस तरह भूक न लगने की स्थिती में व्यक्ति यह सोचकर पसंद नहीं हो जाता कि चलो जंजट छूटी और अन्न भी वचेगा अपितु होता यह है कि भूख न लगने पर व्यक्ति चिंतित हो जाता है उसी तरह से बुद्धी में भूख न होना भी चिंता का विशय है वह मंदागनी कई व्यक्तियों के जीवन में दिखाई देती है उनको लगता है कि बुद्धी की बाते छोड़ो बुद्धी को लेकर क्या करना है पर बुद्धी में भूख होनी ही चाहिए इस संदर्ब में आप देखिए कि हनुमान जी की भूख कितनी प्रबल है इसलिए जब वेश्री किशोरी जी के पास गए तो उन्होंने यह नहीं कहा कि मुझे भूख लगी है अपितु कहा कि सुना हूँ मा तुमोही अतिसय भूखा अती भूख भी नहीं अपितु अतिसय भूख शब्द का प्योग किया मा ने पूखा कि भूख के साथ यह अतिशय का क्या अर्थ हुआ तो हनुमान जी ने कहा मा सत्य तो यह है कि मैं जन्म जात भूखा हूँ इस संदर में बड़ी प्रसिद्ध कथा आती है जब हनुमान जी का जन्म हुआ तो लाल-लाल सूरे दिखाई पड़ा और हनुमान जी ने उसको फल समझ कर खा लिया प्रशने यह है कि क्या सचमुच्री हनुमान जी इतने ना समझ थे कि उन्होंने सूरे को फल समझ लिया जिस परवत पर हनुमान जी थे उसके आसपास फलों के व्रक्ष नहीं थे क्या यद्यपी परवत परतु अने का नेक फल युक्त व्रक्षत है और यदि उनका फल वे तोड़ना चाहते तो यह बात ठीक होती पर इसके स्थान पर इस सूर्य रूपी फल को खाने के लिए उन्हें कितनी लंबी छलांग क्यों लगानी पड़ी किती विचार करके देखें तो हमें स्पष्ट प्रतीत होगा कि जिसने एक छलांग लगा कर सूर्य को मुह में धारन कर लिया हो वे श्री हनुमान जी कितने विलक्षन है और उनकी भूख कोई साधारन नहीं है इतना ही नहीं फल खाने पर इंद्र ने वज्र से उन पर प्रहार कर दिया तथा हनुमान जी को मुर्चित होना पड़ा पर बाद में जब पवन देवता की द्वारा प्रान वायू की गती रुखने लगी तो फिर सारे देवताओं ने क्षमा याचना की तथा हनुमान जी को वर्दान दिये किन्तु हनुमान जी के द्वारा इस प्रकार कारे करने का तात्पर ये क्या है आये इस पर भी थोड़ा सा विचार कर लिया जाए वस्तुतह श्री हनुमान जी ने किसी ब्रह्म के कारण सूरे को फल नहीं समझा था फल के बारे में आप पड़ते ही हैं कि अर्थ धर्म काम और मोक्ष ये चार फल माने जाते हैं हनुमान जी यदी चाहते तो अर्थ का फल उन्हें सरलता से प्राप्त हो जाता काम तथा धर्म का फल भी वे प्राप्त कर लेते परन्तु पास वाले फलों की ओर हनुमान जी ने हाथ नहीं बढ़ाया इसका अर्थ है कि उन्हें ग्ञान की भूख है प्रकाश की भूख है संसार की वस्तूओं की भूख उनके जीवन में नहीं है वे तो केवल चरम फल के लिए छलांग लगाते हैं श्री हनुमान जी सचमुच छलांग लगाना जानते हैं उनकी प्रतेक छलांग अनोखी है जब उनकी पहली चलांग लगी तो सूरे तक पहुँच गए दूसरी चलांग जब लंका की दिशा में लगाई तो श्री सीता जी तक पहुँच गए तीसरी चलांग में लक्षमन जी के लिए दवा लेने दोनाचल परवत पर पहुँच गए और चौधी छलांग लगी तो लंका से सीधे अयोध्या पहुँच गए और वहां जाकर श्री भरत जी को संदेश सुनाया इस प्रकार श्री हनुमान जी की ये चार छलांगे हैं पर छलांग लगाने का अधिकार सबको नहीं है हमारे लिए तो सीधी से चड़ना ही उपा देए है इसका वहवारिक पक्ष है कि व्यक्ति यदि यह सोचे कि मुझे अर्थ, धर्म तथा काम का फल नहीं चाहिए मुझे तो केवल मोक्ष चाहिए यह उचित नहीं है साधरन व्यक्ति श्री हनुमान जी का अनुसरन करके चलाग तो लगा दे पर अगर चलांग सही ना लगी तो वह नीचे भी गिर जाएगा इसलिए श्री हनुमान जी की भूख माने सुमती चुधा अर्थात ज्यान रथा प्रकाश की भूख हनुमान जी ने सूरे को मुख में धारण कर लिया इसका भी अर्थ दूसरा था हमारे पुराणों में बड़ी सांकीति कथा आती है कि ठीक उसी समय सूरे ग्रहन लगने वाला था समय पाकर ग्रहन लगता है और सूरे का प्रकास छिप जाता है इसका अर्थ है कि सूरे के साथ भी रहू क्यों समस्या है यह रहू मातसर रित्था इर्षय की वत्ती का परिचायक है परणन आता है कि रहू का रंग है काला तथा सूरे है उच्वल और राहु यह चेश्ठा करता है कि भले ही हम ग्यान सूरे को हमेशा के लिए न मिटा सकें पर थोड़े समय के लिए इसे ग्रस कर अंधेरा तो अवश्य ही फैला सकते हैं हनुमान जी के जन्म के समय जब राहु सूरे की ओर बढ़ रहा था उसी समय हनुमान जी छलान लगा कर पहुंचे और उन्होंने सूरे को मुह में धारन कर लिया लोगों को लगा कि उन्होंने सूरे को खा लिया पर विवे की व्यक्ति समझ गए कि खा नहीं लिया अपितू राहू के द्वारा खाई जाने से सूरे को बचा लिया क्योंकि हनुमान जी अगर मुख में न लेते तो राहू मुख में ले लेता श्री हनुमान जी ग्यान का भल मुख में धारन करते हैं इसका सीधा सातात पर यह है कि जब वेद मंतरों तथा श्लोकों का पाट किया जाएगा तो मुख से ही तो किया जाएगा इसलिए यह कहा जा सकता है कि मुख का कितना बढ़िया उपियोग करना श्री हनुमान जी जानते हैं दूसरा भला क्या जानेगा जिनोंने जन्म लेते ही सूरे को मुख में धारण कर लिया जब दूसरी चलांग लगाने लगे तो समय भगवान श्री राम ने मुद्रिका दी और प्रभू मुद्रिका लेते ही प्रभू मुद्रिका मेली मुख माही उसे मुख में धारण कर लेते हैं इसका भी प्राय है कि सूरे को भी मुख में धारन करते हैं और राम नाम को भी मुख में धारन कर लेते हैं धारन करने का अर्थ है कि वे सूरे को राहू से बचा लेते हैं राहू जाकर इंद्र को उलाहना देता है उसने कहा माहराज यह नया राहू कोन आ गया जिसने मेरे स्थान पर सूरे को खाकर प्रकृती का नियम पलट दिया और तब इंद्रने श्री हनुमान जी को ठीक न समझने के कारण उन पर प्रहार कर दिया यह बड़ी विचित्रसी बात है कि एक ओर तो देवता और देत्यों में परसपर संगर्श है पर दूसरी ओर समझोता भी है भले ही देत्य वे देवता और दिखाई देते हूँ पर एक स्थान पर दोनों में समानता है इसे यों कहलीजिए कि देत्य तो ग्यान के और देवता भी ग्यान के और दिया पी बात बड़ी विचित्रसी लग रही है पर ज्ञान दीपक प्रसंग में आप यही सूत्र पाएंगे। वहाँ पर लिखा हुआ है कि इंद्रन सुरन ज्ञान सुहाई, विशय भोग पर प्रीती सदाई। जहां तक विशयों के प्रती आकर्शन की बात है, द्यातियों और देवताओं में कोई भेद नहीं है। देवताओं चाहते हैं कि लोग हमसे वस्तुमें प्राप्त कर लें पर ज्ञान नहीं, क्योंकि ज्ञान प्राप्त कर लेने के बाद तो हमारा महत्व ही समाप्त हो जाएगा। इसलिए हमारे यहां एक बात बड़ी सांकेतिक भाषा में यह कही गई है कि जब कोई व्यक्ति तत्न ज्ञान प्राप्त कर लेता है तो वह इंद्र के सिर पर पैर रखता हुआ उर्द्व लोग की ओर जाता है। इसका सांकेतिक भाषा का अर्थ यह है कि विशयों का सर्वस्रेष्ट स्वामी जो इंद्र है ज्यान प्राप्त व्यक्ति अब उससे उपर उठ रहा है। जो कभी न कभी मुर्चित न हुआ हो पर यह मुर्चा महान विक्ति के जीवन को धन्य बना देती है। इखनाथ ने इंद्र को हराया था तो उसे भी नागपाश में बांध कर उसने रावन के चर्णों में डाल दिया था। किन्तु इस प्रसंग में विक्चित्रता यह है कि जब वह श्री लक्ष्मन जी को उठाने गया तो उठा नहीं पाया। इसके पश्चात वह अन्य योधाओं को बुला लेता है फिर भी नहीं उठा पाता है। अंत में श्री हनुमान जी महारा जाए और उन्होंने लक्ष्मन जी को गोध में उठा कर भगवान श्री राम की गोध में पहुचा दिया। इसका सरलसा तात पर यह हुआ कि अगर भगवान श्री राम ने पूछा लक्ष्मन तुम तो जीवन भर मेरे साथ ही रहे और तुमने मेरे साथ अने एक यात्राएं भी की। इसके यह बताओ कि तुम्हारे जीवन में सबसे आनंद दायक यात्रा कौन सी रही। तब उत्तर देते हुए लक्ष्मन जी ने कहा महराज मेगनात ने जब शक्ती प्रहार किया उस समय जो यात्रा हुई वह अनुपम थी क्योंकि अन्य यात्राओं को मैंने चल कर पूरा किया पर वह यात्रा तो ऐसी थी कि जो बिना चले हुए ही पूरी हो गई। मैं एक पग भी नहीं चला और संत ने अपने गोदी में उठा कर आपकी गोदी में पहुँचा दिया। सच मुझ प्रभू मुर्चा में की गई वह यात्रा तो सबसे आनंद मैं रही। श्री हनुमान जी जब वज्र के प्रहार से मुर्चित हो गए तो पवन देवता ने वायों की गती रोकती। संसार में व्यक्ती वस्तु का मुल्य उपयोगिता के आधार पेना करके उसकी दुल्भलप्ता के आधार पर करता है। जो वस्तु कठिनाई से मिले वह संसार में अधिक कीमती होती है। यदि वहवारिक पक्ष पर ध्यान दें तो यह ठीक भी है और यह संसार के जीवों के लिए कल्यानकारी भी है आज हीरा महंगा है और गेहूं महंगा होने पर भी हीरे के मूले की तुलना में कहीं ज्यादा सस्ता है किन्तु भई प्रश्न यह उठता है कि हीरा अधिकुप योगी है या गेहूं तब सीधा सा उत्तर यह है कि हीरे के बिना तो करोणों विक्ती जीवित रहते हैं पर गेहूं के बिना जीवित रहना संभव नहीं इसलिए यह कहा जा सकता है कि हीरा अपनी दुर लबता के कारण महेंगा है तथा गिहूं सुलबता के कारण सस्ता है अन्न के बिना आप दो चार दिन रह सकते हैं पर जल के बिना रहना कठिन हो जाता है जल का दाम अन से भी कम है जल के बिना भी कुछ समय तक काम चल सकता है पर अगर वायू न बहे तो व्यक्ति की मृत्यू तुरंत हो जाएगी लेकिन वायू का दाम बिल्कुल नहीं है सच मुच कैसा विच्चत्र नियम है कि जिसे सबसे ज्यादा मूल्यवान होना चाहिए वह मूल्य रहीत है पवन देवता ने वायू प्रवाह रोख कर मानू यह कहा कि आप लोगों ने सूरे का मूल्य तो समझा कि प्रकाश बड़े महत्व का है पर आप लोग यह भूल गए कि प्राण तो वायू से ही है श्री हनुमान जी की भूमी का रामान में इसी रूप में है वी सुग्रीव के प्राण की रक्षा करते हैं बंदरों के प्राण की रक्षा करते हैं लंका में जाकर श्री किशोरी जी के प्राण की रक्षा करते हैं और शधी लाकर श्री लक्ष्मन जी के प्राण की रक्षा उन्हीं के द्वारा होती हैं तथा अंत में श्री भरत जी के प्राण की रक्षा भी वेही करते हैं ये मानों हमारे शरीर में स्थित पंच प्राण है और श्री हनुमान जी इन पाँचो प्राणों की रक्षा करते हैं यह प्राण वायु वस्तुतः भक्ती है भक्ती इतनी सुलब है कि व्यक्ती उसका दाम ही नहीं लगाता किसी संतिया महापुरुष से कोई पूछे कि हम किसका जब करें और संत कह दें कि राम नाम का तो कभी-कभी व्यक्ति सिर्पीट लेता है कि अरे यह तो हम पहले से ही जानते थे। वह सोचता है कि इस दो अक्षर के राम नाम में भला क्या रखा है। उस बेचारे को लगता है कि मंत्र भी मिले तो कोई कठिन शब्द वाला और लंबा सा। नहीं होगा और सबका आश्रवात श्री हनुमान जी के जीवन में चरितार्थ होता है। श्री हनुमान जी जब मा के पास पहुँचे तो मा से कहा कि मुझे तो बड़ी भूख लगी है। और साथी एक बड़ी मिठी बात यह कह दी कि लागी देखी सुन्दर फल रूखा। मा यहां वाटिका में बड़े सुन्दर फल लगे हुए हैं। लंका के फलों को देखकर हनुमान जी का ललच जाना यह तो आश्रे की बात लगती है। पर रामयन की एक सांकेतिक भाशा में इसका अभिप्राय बड़ा सुन्दर है। रामण की वाटिका के फल सुन्दर है। रामण है मूर्तिमान मोह और श्री किशोवरी जी मूर्ति मती भक्ती है। हनुमान जी में ग्यान के प्रकाश की भूख तो पहले थी और आज मांसे कहा कि मां मोह की वाटिका में बड़े सुन्दर फल लगे हुए हैं। क्या मैं इन्हें खालूं। सचमुच मोह की वाटिका के फल तो बड़े सुन्दर प्रतीत होते हैं। जरा आपने जीवन में जाक कर देखिए कि विशय हमें कितने सुन्दर लगते हैं। यद्यपी फल का सुन्दर होना एक गुण है पर यह मुख्य गुण नहीं है। इंद्रायन का फल देखने में बड़ा सुन्दर होता है। पर स्वाद में इतना कड़वा होता है कि खाना तो दूर रहा, उसको आप मुँ में भी नहीं डाल सकते। ज्ञान के पल में प्रकाश है, उज्वलता है, पर संघर्ष भी है। श्री सीता जी तो भक्ती देवी हैं, वे यह सूत्र देती हैं कि मोह की वाटिका में भी फल कैसे खाया जा सकता है। श्री हानुमान जी ने कहा था कि लागी दे की सुन्दर फल रूखा, किन्तु माने कहा कि सुन्दर को मधुर बनाने का उपाए मैं बताती हूँ। और वह सूत्र यह हैं कि रगुपती चरना हरदय धरी तात मधुर फल खा हूँ। जब तुम विश्यों को मोह के फल के रूप में लोगे, तो वे तुम्हें जीवन में नीचे गिरा देंगे। पर यदि भगवान को अर्पित करने के पश्चात उस फल को स्विकार करोगे, तो वह सुन्दर ही नहीं रह जाएगा, अभी तु मधुर भी हो जाएगा। श्री हनुमान जी ने पहले तो उस वातिका के मधुर फल खाए और उसके पश्चात सारे बाग को उजाड दिया। जो राक्षस आए उनको मार डाला। हनुमान जी से पूछा गया कि आपने तो मा से केवल फल खाने के आगया मांगी थी, पर यह क्या हुआ कि आपने राक् कारे कारे क्यों किये। हनुमान जी ने कहा भई यह सब तो फल खाने का फल था। आश्चरे हुआ फल खाने का फल माने। उन्होंने कहा भई भक्ती की क्रपा का फल पाने के बाद भी अगर मुह की वातिका ना उजड़े, दुरगन के राक्षस ना मरें और भोग मैं लंका न जले तो क्रपा का फल ही क्या है। इसलिए रामचरित मानस में सूत्र दिया गया कि जब कोई व्यक्ती स्वस्त होगा तो उसे सुंदर बुध्धी की भूख लगेगी। सुमति सुधा बाढ़ ही नित नई। साथ साथ सहारा लेने की आदत भी चूटेगी। सहारा का ता पर है कि हमें जरा सा सुक के लिए कुछ न कुछ चाहिए। यह वस्तो मिले तो वह सुखी होंगे। यह व्यक्ती ऐसा वहार करे तो हमें सुख मिलेगा। यही मानों बिना सहारे की न रहने की आदत है। वस्तोतह विशय के आस की ही दुरबलता है और वह स्वस्तता से दुरबलता गई, अब उस व्यक्ति में सनान करने की इच्छा होगी, जब व्यक्ति स्वस्त होगा, तो वह बिमल ग्यान जल जब सो नहाई, ग्यान के जल में नहाईगा, और उसके बाद तब रहराम भगती उर्चाई, भक्वान की निर्मल भक्ति उसके अंतह करण में च् में इस विवाद में पढ़ने की आवशक्ता नहीं है, कि भक्ति ठीक है, या ग्यान मार गुचित है, अथ्वा कर्म सिद्दान्त ठीक है, अगर हमें अपने को धर्मिक मान रहे हैं, किन्तु धर्म का जो लक्षन होना चाहिए, वह हम में नहीं है, तो हमसे बढ़कर मूड बुद्धी कोई नहीं, हम अपने आपको ज्ञानी तो मान रहे हैं, किन्तु ज्ञान का जो परिणाम अभिमान ही नहीं होना है, वह हमारे जीवन में नहीं है, तो फिर यहीं मानना चाहिए, कि हम ज्ञानी नहीं, बलकि ज्ञान का चदम आवर्ण मात्रधारन किये हुए है गुश्वामी जी ने इस संदर्भ में मीरा जी का उधारन देते हुए समझाया कि किसी पिता ने पुत्र को आग्णा दी कि तुम सोते समय अंजन लगाया करो पिता की आग्या का पालन करना धर्म है अते पुत्र नित्य अंजन लगा कर सोने लगा कुछ दिनों बाद किसी ने पूछा कि तुम नित्य रात्री को अंजन क्यों लगाते हो उसने कहा कि पिता जी की आग्या है सामने वाले ने फिर पूछा कि अंजन लगाने से क्या परिवर्तन हुआ उन्होंने कहा कि अब पहले से कम दिखाई देने लगा अब भला बताईए अंजन लगाने के बाद यदि वैक्ति अंधत्व को प्राप्त कर ले तो फिर वह अंजन ठीक है क्या मिरा जी के सामने यह समस्या थी कि वे क्या करे क्योंकि एक और तो करतव्य कर्म है और दूसरी और उनके हरदय की प्रीती है इसलिए गुस्वामी जी ने यही कहा कि धर्म का अंजन लगाने के बाद हमें पहले से कर्म दिखाई देने लगे तो समझ लेना चाहिए कि धर्म के नाम पर नकली अंजन होगा या फिर उस अंजन में कोई दूशित वस्तो मिल गई होगी इसलिए उन्होंने मिराजी को लिखा कि जाके प्रियन राम बैदेही तजियेता ही कोटी बाइरी सम्झ जदपी परमसनेही अंत में उन्होंने कहा कि अंजन आँख फोड़ने के लिए नहीं है उसकी एक मातर कसोटी है कि वह हमारे नित्रों की जोती में व्रद्धी कर रहा है के नहीं अंजन ने कहा आँखी जही फूटई बहुत तक कहूं कहूं लव हम ग्ञानी हैं इसका हमारे जीवन में क्या प्रभाव है हम भक्त हैं, इसका हमारे जीवन में प्रभाव क्या है हम धर्म को सुईकार करने वाले हैं, इसका प्रभाव क्या है ज्ञान का अर्थ है अभेद अपने पराय का भेद मिट गया, तो कहेंगे कि ज्ञान हो गया पर यदि इस ग्यान सिद्दान्त का दुरुपयोग करने वाला कोई होगा तो कह सकता है कि जब अपने पराई का भेद नहीं है तो सामने वाले के पास या अन्यत्र भी जितनी संपत्ती है वह हम ही ले लेते हैं भई जो सिद्दान्त चोरी सिखाए हमें अनाचार की ओर ले जाए वह ग्यान सिद्दान्त की गलत व्याख्या है तथा उसका दुरुपयोग है इसलिए इन तथा कथित ग्यानियों की निंदा करते हुए रामचरित मानस में कहा गया कि परत्रिय लंपट कपट सयाने मोह द्रोह ममता लपटाने तै अभेदवादी ग्यानी नर देखा मैं चरित्र कली जुग कर यह अभेदवादी दृष्टी नहीं अभितु सर्वनाष्ट की दृष्टी है इसलिए एक बड़ी महत्व पूर्ण बात कही गई कि ज्ञान पंथ क्रपान का इधारा सबसे तीखी धार तो ज्ञान की तलवार में है अतै इसका प्योग करने वाले को बहुत सावधान रहने की आवशक्ता है व्यक्ति इससे अपना भी अंग काट सकता है दुरुप्योग भी कर सकता है इसलिए मानो महरशी वालमी की ने सूत्र दिया कि पीतर उदारता तथा सेवा की व्रत्ति आ जाए तो यह अभेदवाद और ज्ञानसिद्दान्त का सदूप्योग है ज्ञानसिद्दान्त की धार में एक भै उसे भगवान भक्ति के द्वारा मिटाते हैं श्रीहनुमान जी ने पूछ दिया प्रभू आपकी भक्ति कैसे हो तो प्रभू ने कहा कि बस सारे संसार को मेरा रूप मान लेना मेरी भक्ति है पर उसके साथ एक विशेश वाक्य यह जोड़ दिया कि सो अनन्य जाके असी मतिन टरै हनुमंत मै सेवक सचराचर रूप स्वामि भगवंत इस सारे ब्रह्मान को तो मेरा प्रभू का रूप जा यही है यह कहा जा सकता है कि जब सारा संसार ब्रह्म का रूप है तो फिर हम ब्रह्म नहीं है क्या पर समस्या यह है कि इस रूप में इसका अर्थ लेने पर बहुदा यह व्रत्तिया जाती है कि हमारे अंदर ब्रह्म है अते बाकी सब हमारे सामने जुगें प्रभू का अभ नम्ह ज्यान अभिमानी बनाने के लिए नहीं है, अपितु सेवक और सेवाकारे में प्रेरित करने के लिए है। अतेवपियुक्त यही है कि विर्थ के अभेदवादी बनने के स्थान पर अपनी जीवन में इतना भेद अवश्य रखिये। यह बताते हुए महरशी वालमे की कहते हैं कि जननी समझा नहीं पर नारी, धन पराव विस्ते विसभारी। समत्व के स्थात इतना परत्व भी जिसके जीवन में बना रहे, वही व्यक्ती भक्त है और भगवान उसके हुर्दई में रहते हैं। नारायन नारायन